आमादी पाटी की राजसभास्तांसर्थ स्वाती मालीवाद जो इन दिनों मीडिया में च्छाई वी हैं, सुर्ख्यों में बनी वी हैं, जिनका आरोप है कि उनके साथ मारपीट की गई, दुलवहवार किया गया और ये मारपीट किसी और नहीं, बलकि अर्विंद के जिवाल के पीए विभव कुमार ने किया है, अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये पूरा मामला क्या है, सवाल ये भी उठ रहे हैं कि आखिर क्या वज़ा रही है मारपीट के पीछे की, और क्यों ये मामला इतना ज़ादा टूल पकड़ता जा रहा है, इस पूरे मामले की बारे मार को गिरफतार कर लिया, जिसकी बात सियम अर्वन के जिवाल ने शाम पांच बजे एक पीसी की, और सोरान उन्होंने कहा कि कल यानी के रहिवार को बारा बजे अपने निताओं के साथ बीजेपी हेड़कोर्टर आ रहा हूं, जिससे जेल में डालना चाहते हैं, जेल में डाल दें, लगतार इस पूरे मामे पर हंगामा बर्पा हुआ है और सियासत बिहदी गर्म है, इसकी शुरुवात कबसे हुई, आपको एक एक करके पॉइंट टू पॉइंट समझाते हैं, इसकी शुरुवात होती है तेरा मई को, जब एक खबर आये कि दिल्ली के मुक्य मं के साथ मारपी की, जिसे हां मारपी पार्टी ने इस केस से पल्ला जार लिया, इतना ही नहीं, आपने इसे बीजेपी का शडियंद्र बता दिया, और मालीवाल को बीजेपी का महरा बता दिया, दिल्ली की मंद्री आतिशी ने शुकरवार को पीसी की, और कहा कि स्वाती माल मालिवाल जी को दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्गंद केज़िवाल की घर 13 मही को सुभा भेजा गया इस साज़िश का इरादा था केज़िवाल पर जूठे आरोप लगाना स्वाती मालिवाल इस साज़िश का चेहरा थी स्वाती बीजेपी का मोहरा थी तो हैं इसके बाद मावमी पार्टी पर पलटवार करते वे सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा कि पार्टी में कल के आये नेटाओं ने 20 साल पुरानी कारेकरता को बीजेपी का एजिंट बता दिया दो दिन पहले पार्टी ने PC में सब सच कबूल लिया था और आज यूटर उन्होंने आगे लिखा कि ये गुंडा पार्टी को धमका रहा है ये गुंडा यानि की विभवकुमार वो यहाँ पर आगे कहती हैं कि ये गुंडा ये धमकी दे रहा है कि मैं अगर अरस्थ हो दिन पुलिस ने कारवाई भी शुरू कर दी है और दिन पुलिस शुकरवार शाम को सीम अर्विन के जीवान के आवास पर पहुंची थी जहां ये सीन फिर से रिक्रियेट किया गया और वहां पर मौजूद स्टाफ से पूठ स्टाज भी की गई लेकिन सब के बार अलावा सवाल अभी भी यही बना हुआ है कि आखिर स्वाती मालिवाल के साथ बजसलू की मारपीर क्यों की गई मारपीर की वज़ा क्या रही है कौन सी वो बात है जिस बात को लेकर वहस्वी और मामला मारपीर तक पहुँच गया हाला कि इस पूरे मामने पर विववक कुमार ने स्वाती मालिवाल पर कई सारे आरोप लगाए है और पुर्णिसर्श श्रिकायदी की है आगे इस मामने में क्या कुछ अप्डेट सामने आएगा आपको बताएंगे बड़े अप्डेट के लिए आप जूने लेगे नियू सेटी बिहार जुहारखन के साथ